नबस्कार मेत्रो रुशी चिंतन तेनल में आपका आर्दिक स्वागत है अमारी स्चाथे गायतिक महामंत्र का उचालन कीजिए आज का चेप्टर है बुड़ी आदत एक अमिर आदमी अपने बेटे की किसी बुड़ी आदत से बहुत पढ़ेशान था वह जब भी बेटे से आदत छोड़ने को कहते तो एक ही जवाब मिलता अभी मैं इतना छोड़ता हूं दिरे दिरे यह आदत छोड़ दुगा पर वह कभी भी आदत छोड़ने का प्रयास नहीं करता उनी दिनों एक महात्मा गाओ में पदारे हुए थे जब आदमी को उनकी ख्याति के बारे में पता चला तो वह तुरंट उनके पास पोचा और अपनी समस्याओं पताने लगा महात्मा जी ने उसकी बात सुनी और कहा ठिक है आप अपने बेटे को कल सुबह बागीचे में लेकर आए वहे में आपका उपाई बताऊंगा अगले दिन सुबह पिता पुत्र बागीचे में पहुँचे महात्मा जी बेटे से बोले आए हम दोनों बागीचे की सेर करते हैं और वो दिरे दिरे आगे बढ़ने लगे चलते चलते ही महात्मा जी अचानक रुक के और बेटे से कहां क्या तुम इस छोटे से पोदे को उखाद सकते हो जी हाँ उसमें कौन सी बड़ी बात है और ऐसा कहिते हुए बेटे ने आसानी से पोदे को उखाद दिया फिर वे आगे बढ़ गए और थोड़ी देर बाद महात्मा जी ने थोड़े बड़े पैदे की तरफ इसारा करते हुए कहा क्या तुम इस भी उखाद चकते हो बेटे को तो माना इन सब में कितना मज़ा आ रहा है वह तुमत पोदा उखादने में लग गया इस बाड़े उसे थोड़ी मेनत लगी पर काफी प्रहतने के बाद उसे उसे भी उखाद दिया वह फिर आगे बढ़ गए और कुछ देर बाद पुन महात्मा जी ने एक गुढ़ हल के पैड़ की तरफ इसारा करते हुए बेटे से इस उखादने के लिए कहा बेटे ने पैड़ का ताना पकड़ा और उसे जोर जोर से खिचने लगा और पैड़ तो हिन्ने का भी नाम नहीं ले रहा था जब बहुत प्रियास करने के बाद भी पैड़ टस के मस नहीं हुआ तो बेटा बोला अरे ये तो बहुत मजबुत है इस उखादने का असंभव है महात्मेजी ने उसे प्यार से समझाते हुए का बेटा ठिक ऐसा ही बुरी आद़ों के साथ होता है जब वे नई होती है तो उन्हें छोड़ना आसान होता है पर वहीं जैसे जैसे पूरानी उती जाती है उन्हें छोड़ना मुश्किल हो जाता है बेटा उनकी बात समझ गया और उसने मन ही मन आज से ही बुरी आद़त छोड़ने का निश्य किया जैगुर्देव जैगुर्देव जैगुर्देव